So hello friends, welcome back to another new video. And दोस्तों अगर आपके पास poco का Poco X5 Pro 5G device है तो दोस्तों फाइनली आपके लिए काफ़ी बड़ी सरप्राइज गुड न्यूज़ है, क्योंकि दोस्तों फाइनली poco की तरफ से brand new update Xiaomi HyperOS का अपडेट आज से सभी यूजर्स के लिए रोलिंग आउट होना स्टार्ट हो चुका है। एंड इस अपडेट के वर्जन के बारे में बात करेंगे तो 1.0.2.0 का अपडेट है एंड 4.8 जीबी इस अपडेट का साइज है। एंड दोस्तों ये जो hyper os का अपडेट है Android 14 बेस अपडेट है, जिसके वजह से काफी ज्यादा साइज देखने को मिल जाता है। एंड इस अपडेट को इंस्टॉल करने के बाद आपके फोन में काफी सारे अमेजिंग चेंज लॉग फीचर्स देखने को मिल जाते हैं, काफी सारे आपको एप्पल के iOS style जैसे फीचर्स देखने को मिल जाते हैं। तो चलिए आज के इस वीडियो में सारे के सारे कंप्लीट फीचर्स का रिव्यू देने वाला हूँ। तो चलिए दोस्तों वीडियो काफी ज्यादा इंटरेस्टिंग रहने वाला है, तो इस वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक जरूर देखते रहिए। सो चलिए friends, without wasting time let get started. दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले आप मुझे नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर बताना कि आपके Poco X5 Pro device में hyper os का अपडेट मिला है कि नहीं मिला है, कमेंट करके जरूर बता सकते हैं। तो चलिए दोस्तों मुझे भी अपने Poco X5 Pro device में कल ही यहाँ पे hyper os का अपडेट रिसीव हो चुका था एंड मैंने इस अपडेट को अपने फोन में सक्सेसफुली इंस्टॉल करके रखा है। तो चलिए अपडेट इंस्टॉल करने के बाद हम जाएंगे अबाउट फोन सेक्शन में एंड अबाउट फोन सेक्शन में जाने के बाद यहाँ पे जो अबाउट फोन सेक्शन का पेज है वो यहाँ पे कम्प्लीटली चेंज हो चुका है। ब्रांड न्यू आपको यहाँ पे hyper os का अबाउट फोन सेक्शन देखने को मिल जाता है। ऊपर यहाँ पे hyper os मेंशन किया गया, उसके बाद यहाँ पे जो वर्जन है 1.0.2.0 का वर्जन है एंड यहाँ पे UMS मतलब कि Android 14 का वर्जन है। OS for Poco वो भी दे सकते हैं, यहाँ पे इंडियन वर्जन का poco वर्जन है। एंड इसके बाद दोस्तों एंड्रॉइड वर्जन के बारे में बात करेंगे जो कि फाइनल Android 13 से Android 14 का मेजर आपको यहाँ पे अपग्रेड देखने को मिला है। एंड Android 14 का यहाँ पे जो एनिमेशन का लोगो है वो भी इस टाइप का आपको देखने को मिल जाता है। एंड इसके अलावा दोस्तों बात करेंगे एंड्रॉइड सिक्योरिटी पैच लेवल के बारे में, जो कि आपको 1 जनवरी का latest Android security patch level देखने को मिल जाता है। तो बस अबाउट फोन सेक्शन में आपको इतना ही चेंजेस देखने को मिल जाता है। तो चलिए दोस्तों सबसे पहले चेंज लॉग फीचर्स के बारे में बात करेंगे तो hyper os update के बाद आपको जो कंट्रोल सेंटर है वो यहाँ पे चेंज हो चुका है। ब्रांड न्यू हमको यहाँ पे कंट्रोल सेंटर देखने को मिल जाता है, जिसमें हमें यहाँ पे ब्लर इफेक्ट भी देखने को मिल जाता है। मीडिया कंट्रोल से उसके बाद जैसे वर्टिकल वॉल्यूम बार देखने को मिल जाता है। मोबाइल डेटा एंड वाईफाई के बटन ऊपर के साइड में देखने को मिल जाते हैं। नीचे के साइड में यहाँ पे जो सेटिंग का बटन भी देखने को मिल जाता है। एंड अगर आपको यहाँ पे क्विक टॉगल्स को ऐड करना तो यहाँ पे एडिट का भी बटन देखने को मिल जाता है। तो एक कस्टमाइजेबल आपको यहाँ पे ब्रांड न्यू आपको कंट्रोल सेंटर भी देखने को मिल जाता है। तो काफी बड़ा चेंजेस आपको यहाँ पे कंट्रोल सेंटर में भी देखने को मिल चुका है। एंड इसके बाद दोस्तों अगले चेंजेस के बारे में बात करेंगे तो Poco X5 Pro device में यहाँ पे जो मेनू बार है, पावर मेनू बार है, वो यहाँ पे चेंज हो चुका है।
वैसे जो फीचर्स है एम आई फोर्टीन के बाद ही मिलना चाहिए था, बट यहाँ पे थोड़ा सा लेट मिल चुका है। कोई बात नहीं, फाइनली यहाँ पे नया पावर मेनू भी देखने को मिल चुका है। एंड इसके बाद दोस्तों अगले चेंज लॉग फीचर्स के बारे में बात करेंगे, जो कि hyper os के बाद हमारा जो स्क्रीन रिकॉर्डर है एम आई का स्क्रीन रिकॉर्डर, उसमें यहाँ पे जो फ्रेम रेट रहता है उसमें नाइन्टी एफ एस का फीचर ऐड हो चुका है। इससे पहले सिर्फ और सिर्फ यहाँ पे सिक्सटी एफ एस या फिर थर्टी एफ एस का सपोर्ट देखने को मिलता था, बट फाइनली यहाँ पे जो फ्रेम रेट है उसमें हमको नाइन्टी एफ एस का फीचर भी देखने को मिल चुका है। चलिए दोस्तों बात करेंगे अगले चेंज लॉग फीचर्स के बारे में, जो कि एप्पल के आईओएस से इंस्पायर है, जिसका नाम है लॉक स्क्रीन कस्टमाइजेशंस। जी हाँ दोस्तों, लॉक स्क्रीन के ऊपर लॉन्ग प्रेस करेंगे तो लॉन्ग प्रेस करने के बाद यहाँ पे लॉक स्क्रीन कस्टमाइजेशंस के फीचर ओपन हो जाते हैं। एंड इसमें काफ़ी सारे कैटेगरीज के कॉम्बो देखने को मिल जाते हैं, मतलब कि काफ़ी सारे वॉलपेपर के कॉम्बो देखने को मिल जाते हैं, जैसे कि क्लासिक है, उसके बाद दे सकते हैं रोम्बस है, एंड उसके बाद तीसरा दे सकते हैं मैगजीन है। एंड ईच कैटेगरी में काफी सारे मल्टीपल वॉलपेपर्स के कॉम्बो देखने को मिल जाते हैं। कुछ आपको यहाँ पे विजर्स का भी सपोर्ट देखने को मिल जाता है, डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स के यहाँ पे वॉलपेपर है। उसके बाद यहाँ पे जो क्लॉक स्टाइल है वो भी हमको यहाँ पे देखने को मिल जाते हैं। एंड इसके अलावा दोस्तों अगर आपको एप्पल के आईओएस स्टाइल जैसा डेप्थ इफेक्ट को अप्लाई करना है तो हमको यहाँ पे डेप्थ इफेक्ट का भी फीचर देखने को मिल जाता है। सिंपल हमको जाना है मैगजीन के कैटेगरी में, एंड मैगजीन के कैटेगरी में जाने के बाद आपको जो भी वॉलपेपर पसंद आता है तो उसके ऊपर क्लिक कीजिए, कस्टमाइजेशन के ऊपर क्लिक कीजिए एंड कस्टमाइज करने के बाद नीचे के साइड में देख सकते हैं यहाँ पे डेप्थ इफेक्ट का फीचर देखने को मिल जाता है। तो डेप्थ इफेक्ट के ऊपर क्लिक करने के बाद यहाँ पे जो टेक्स्ट वगैरह रहता है फोटो के पीछे चले जाते हैं। सो अगर आपको यहाँ पे जो टेक्स्ट है उसको एडिट करना है तो उसको एडिट कर सकते हैं, उसके ऊपर क्लिक करना है एंड क्लिक करने के बाद अगर आपको जो भी खुद का नाम वगैरह डालना है तो यहाँ पे नाम को भी डाल सकते हैं, मतलब कि टेक्स्ट को कस्टमाइज कर सकते हैं। एंड टेक्स्ट को एडिट करने के साथ साथ अगर आपको यहाँ पे जो विजेट्स है मतलब कि जो क्लॉक स्टाइल उसको एडिट करना है तो उसको भी एडिट कर सकते हैं। बाकी दोस्तों अगर आपको यहाँ पे कलर्स वगैरह चेंज करना है, जैसे कि जो टेक्स्ट है उसका कलर चेंज करना है, जो विजेट्स है मतलब कि जो क्लॉक्स है उसका भी कलर चेंज करना है तो उसका भी कलर चेंज कर सकते हैं। एंड इसके बाद दोस्तों अगर आपको फिल्टर्स वगैरह अप्लाई करना तो यहाँ पे फिल्टर्स का भी फीचर देखने को मिल जाता है। तो सिंपल जाएंगे फिल्टर्स में एंड फिल्टर्स में जाने के बाद आप देख सकते हैं फोटो के लिए डिफरेंट डिफरेंट टाइप के यहाँ पे इफेक्ट देखने को मिल जाते हैं। इसके अलावा अगर आपको यहाँ पे ब्लर इफेक्ट अप्लाई करना है तो फोटो के लिए यहाँ पे ब्लर इफेक्ट का भी फीचर देखने को मिल जाता है। एंड इसके अलावा दोस्तों बात करेंगे अगर आपको यहाँ पे वॉलपेपर चेंज करना है, कस्टमाइजेबल खुद का यहाँ पे कस्टम वॉलपेपर अप्लाई करना है तो यहाँ पे वॉलपेपर भी अप्लाई करने का सपोर्ट देखने को मिल जाता है। सो काफी ब्रांड न्यू फ्रेश आपको फीचर मिल जाता है लॉक स्क्रीन कस्टमाइजेशन। चलिए दोस्तों बात करेंगे अगले चेंज लॉग फीचर्स के बारे में, जो कि यहाँ पे लॉन्चर में एंड होम स्क्रीन कस्टमाइजेशन में देखने को मिल जाते हैं। तो होम स्क्रीन शॉर्टकट में जाएंगे एंड यहाँ पे जाएंगे सेटिंग में। तो सेटिंग में जाने के बाद यहाँ पे जो यूजर इंटरफेस है वो यहाँ पे थोड़ा सा चेंज हो चुका है। एंड इसके अलावा दोस्तों अगर हम जाएंगे होम स्क्रीन की सेटिंग में तो यहाँ पे देख सकते हैं classic mode and app drawer mode ऐसा फीचर देखने को मिल चुका है, जो कि पहले poco लॉन्चर में देखने को नहीं मिलता था। एंड इसके अलावा दोस्तों बात करेंगे और भी काफी सारे फीचर्स है, जैसे कि एनिमेशन स्पीड का भी फीचर देखने को मिल जाता है। एंड इस सेटिंग में एक फीचर आपको मिसिंग देखने को मिलेगा जिसका नाम है आइकॉन साइज। तो, तो आइकॉन साइज का फीचर कहाँ पे छुपा है वो भी मैं आपको आगे चल के बताने वाला हूँ। एंड इसके बाद दोस्तों विजेट्स के सेक्शन में जाएंगे। सो विजेट्स के सेक्शन में जाने के बाद यहाँ पे थ्री डी ऐड करने का सपोर्ट भी देखने को मिल चुका है। तो जो जो आपको यहाँ पे थ्री डी विजेट्स पसंद आता है तो आप अपनी कैटेगरी के हिसाब से उसको अप्लाई कर सकते हैं। एंड आगे चल के जाएंगे तो यहाँ पे जो एंड्रॉइड की विजेट्स है वो भी अप्लाई करने का सपोर्ट इसी में ही देखने को मिल जाता है। चलिए दोस्तों बात करेंगे अगले चेंज लॉग फीचर्स के बारे में, जो कि हमको यहाँ पे फ्लोटिंग विंडोज में चेंजेस देखने को मिल चुका है। जी हाँ दोस्तों, फ्लेक्सिबल फ्लोटिंग विंडोज का फीचर देखने को मिल जाता है। सो अगर हम जाएंगे यहाँ पे फ्लोटिंग विंडोज में एंड फ्लोटिंग विंडोज में जाने के बाद आप देख सकते हैं कॉर्नर पे ड्रैग एंड ड्रॉप करेंगे तो आप अपने हिसाब से फ्लोटिंग विंडोज की जो साइज उसको कम ज़्यादा सेट कर सकते हैं। एंड इसके लिए दोस्तों बात करेंगे ऊपर के साइड में तो यहाँ पे बीच में टच करेंगे तो थ्री डॉट के ऊपर क्लिक करने के बाद आपके सामने काफी सारे ऑप्शंस देखने को मिल जाते हैं, जैसे कि फुल स्क्रीन में कन्वर्ट करना है, स्प्लिट स्क्रीन में कन्वर्ट करना है, एवं दोस्तों अगर आपको मिनिमाइज करना है या फिर मिनी विंडोज में कन्वर्ट करना है या फिर क्लोज करना है, ऐसे काफी सारे शॉर्टकट्स देखने को मिल जाते हैं। एंड इसके बाद दोस्तों बात करेंगे अगले चेंज लॉग फीचर्स के बारे में, जो कि हमको यहाँ पे स्मार्ट साइड बार में देखने को मिल जाता है। तो स्मार्ट साइड बार में जाएंगे तो स्मार्ट साइड बार में जाने के बाद वही सपोर्ट देखने को मिल जाता है जो कि फ्लोटिंग विंडोज का सपोर्ट मिल जाता है। एंड किसी भी एप्लीकेशन के आइकॉन के ऊपर लॉन्ग प्रेस करेंगे तो लॉन्ग प्रेस करने के बाद यहाँ पे दो शॉर्टकट देखने को मिल जाते हैं, एक है स्प्लिट स्क्रीन एंड दूसरा है फुल स्क्रीन। तो स्प्लिट स्क्रीन के ऊपर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देख सकते हैं काफी शॉर्टकट के जरिए यहाँ पे स्प्लिट स्क्रीन में कन्वर्ट कर सकते हैं। चलिए दोस्तों बात करेंगे अगले चेंज लॉग फीचर्स के बारे में, जो कि एप्पल के आईओएस स्टाइल जैसा डायनेमिक इफेक्ट का भी फीचर देखने को मिल जाता है। सो वॉल्यूम बार को प्रेस करेंगे एंड यहाँ पे जो साइलेंट बटन उसको ऑन करेंगे या फिर डीएनडी मोड को ऑन करेंगे। सो ऑन ऑफ करने के बाद ऊपर यहाँ पे स्टेटस बार में देख सकते हैं यहाँ पे डायनेमिक इफेक्ट देखने को मिल जाता है। एंड ये डायनेमिक इफेक्ट काफी सारे फीचर्स को ऑन करने के बाद यहाँ पे शो करता है, जैसे कि हॉटस्पॉट को ऑन करेंगे। इसके अलावा अगर आपको बैटरी सेवर को ऑन करना है, उसके बाद परफॉर्मेंस मोड को ऑन करना है, फोन को चार्ज पे लगाना है या फिर बैटरी इंडिकेटर है, ऐसे काफी सारे फीचर्स के लिए डायनेमिक इफेक्ट वर्क करता है। एंड इसके बाद दोस्तों अगले चेंजेस के बारे में बात करेंगे, जो कि हमारा इनकमिंग कॉलिंग का यूजर इंटरफेस है उसमें भी चेंजेस देखने को मिल जाता है। अगेन ये भी आपको एप्पल के आईओएस स्टाइल जैसा देखने को मिल जाता है, जो रिसीव बटन एंड जो एंड बटन है वो भी हमको एक साथ देखने को मिल जाते हैं। तो यहाँ पे इनकमिंग कॉलिंग का जो यूजर इंटरफेस है वो भी हमको चेंजेस देखने को मिल चुका है। चलिए दोस्तों बात करेंगे अगले चेंज लॉग फीचर्स के बारे में, जो कि हमको यहाँ पे मी सिक्योरिटी ऐप में देखने को मिल जाता है। तो मी सिक्योरिटी ऐप में जाएंगे एंड मी सिक्योरिटी ऐप में जाने के बाद सबसे लास्ट में जाएंगे तो काफी सारे कैटेगरी के फीचर्स देखने को मिल जाते हैं। वैसे सारे के सारे फीचर्स आपको पहले से देखने को मिलते थे, बट यहाँ पे कुछ नए कैटेगरी में यहाँ पे डिफरेंशिएट किए गए, जैसे कि डीप क्लीन का फीचर मिल जाता है, टेस्ट नेटवर्क का फीचर मिल जाता है, सेकंड स्पेस का फीचर मिल जाता है, डुअल स्पेस का फीचर मिल जाता है। तो कैटेगरी वाइज उसको यहाँ पे डिफरेंशिएट किया गया है। चलिए दोस्तों बात करेंगे अगले चेंज लॉग फीचर्स के बारे में, जो कि हमको यहाँ पे एडिट फोल्डर मतलब कि सुपर फोल्डर का फीचर देखने को मिल जाता है। वैसे दोस्तों जो फीचर्स है एम आई फोर्टीन का ही फीचर देखने को मिल जाता है, but Poco X five Pro device में यार काफी लेट आपको रिसीव हो चुका है। सो आपके फोन के किसी भी फोल्डर के ऊपर लॉन्ग प्रेस करेंगे तो लॉन्ग प्रेस करने के बाद एडिट फोल्डर का ऑप्शन देखने को मिल जाता है एंड यहाँ पे तीन ऑप्शन देखने को मिल जाते हैं, एनलार्ज एंड ट्रिपल एक्स ऐसे फीचर देखने को मिल जाते हैं। सो अगर आपको यहाँ पे सुपर फोल्डर क्रिएट करना है तो यहाँ पे सुपर फोल्डर का भी फीचर देखने को मिल जाता है। चलिए दोस्तों बात करेंगे अगले चेंज लॉग फीचर्स के बारे में, जो कि यार सारे के सारे सेटिंग के अंदर देखने को मिल जाते हैं। तो सेटिंग में जाएंगे एंड सेटिंग में जाने के बाद उसका जो यूआई है वो थोड़ा सा चेंजेस देखने को मिल जाते हैं। जो सेटिंग्स का आइकॉन से आइकॉन पैक है वो भी यार थोड़ा सा चेंजेस देखने को मिल जाता है। एंड सबसे पहले सेटिंग के बारे में बात करेंगे तो यहाँ पे ऑलवेज ऑन डिस्प्ले की जो सेटिंग है वो यहाँ पे गायब की गई है, लेकिन कहाँ पे गायब की है वो भी मैं आपको आगे चल के बताने वाला हूँ। तो लॉक स्क्रीन में देख सकते हैं, सिर्फ यहाँ पे लॉक स्क्रीन की सेटिंग कस्टमाइज कर सकते हैं। इसके बाद दोस्तों अगले चेंजेस के बारे में बात करेंगे जो कि हमको यहाँ पे नोटिफिकेशंस एंड स्टेटस बार में देखने को मिल जाते हैं। तो स्टेटस बार की सेटिंग्स वो भी हमको यहाँ पे नोटिफिकेशंस में देखने को मिल जाती है। नंबर ऑफ आइकॉन्स मतलब कि स्टेटस बार में कितने आइकॉन शो होना चाहिए वो भी हम यहाँ पे कस्टमाइज कर सकते हैं। जैसे कि एक दिखाना चाहिए या फिर दो दिखाना चाहिए या फिर तीन दिखाना चाहिए, वो भी हम यहाँ पे कस्टमाइज कर सकते हैं। एंड इसके बाद दोस्तों नीचे के साइड में देख सकते हैं जो कंट्रोल सेंटर की स्टाइल है वो अगर आपको कस्टमाइज करना है तो उसको भी कस्टमाइज कर सकते हैं। जैसे कि ओल्ड वाला रखना है या फिर न्यू वाला रखना है सो भी आप यहाँ पे चेंज कर सकते हैं। इसके बाद दोस्तों डोंट शो आइकॉन लेबल मतलब कि यहाँ पे जो क्विक टॉगल्स है उसका नेम वगैरह शो करना है तो उसका भी नेम शो कर सकते हैं, या फिर अगर आपको क्विक टॉगल्स के टेक्स्ट को हाइड करना है तो टेक्स्ट को हाइड भी कर सकते हैं। तो ऐसे काफी सारे कस्टमाइजेशन के फीचर देखने को मिल जाते हैं। एंड इसके बाद दोस्तों डिस्प्ले एंड ब्राइटनेस के अंदर जाएंगे तो यहाँ पे फीचर्स तो देखने को नहीं मिलते हैं, लेकिन हाँ यूआई में थोड़ा सा चेंजेस देखने को मिल चुका है। एंड इसके बाद दोस्तों अगले फीचर के बारे में बात करेंगे जो कि हमको यहाँ पे वॉलपेपर के कैटेगरी में पर्सनलाइजेशन या फिर कस्टमाइजेशन के फीचर देखने को मिल जाते हैं। सबसे पहले फीचर के बारे में बात करेंगे तो लॉक स्टाइल यहाँ पे कस्टमाइजेशन का फीचर मिल जाता है एंड ऑलवेज ऑन डिस्प्ले की जो सेटिंग्स है वो भी हमको यहाँ पे ऐड की गई है। तो यहाँ से सारे सारे ऑलवेज ऑन डिस्प्ले की जो सेटिंग्स उसको कस्टमाइज कर सकते हैं। एंड इसके लिए दोस्तों बात करेंगे आइकॉन साइज, तो काफी सारे लोग बोलेंगे कि आइकॉन साइज यहाँ पे रिमूव किया गया है, लेकिन आइकॉन साइज की ये जो सेटिंग्स है वॉलपेपर के अंदर ही आपको फिट किया गया है, मतलब कि पर्सनलाइजेशन के अंदर आपको यहाँ पे सेटिंग की गई है। यहाँ से सारे सारे सेटिंग्स आप कस्टमाइज कर सकते हैं। एंड इसके अलावा दोस्तों फॉन्ट की जो सेटिंग्स है उसके बाद जो भी नोटिफिकेशन इफेक्ट है, ऐसे काफी सारे फीचर्स वॉलपेपर एंड कस्टमाइजेशन के अंदर ऐड किया गया है। एंड इसके बाद दोस्तों अगले कुछ फीचर्स के बारे में बात करेंगे जो कि हमको यहाँ पे सेफ्टी एंड इमरजेंसी के अंदर देखने को मिल जाते हैं। तो सेफ्टी एंड इमरजेंसी के अंदर जाएंगे तो यहाँ पे कुछ मेडिकल की इंफॉर्मेशन है वो ऐड करना है तो वो भी ऐड कर सकते हैं। एंड इसके लिए दोस्तों बात करेंगे अननोन ट्रैकर अलर्ट्स, मतलब कि आपके फोन में कोई भी ट्रैकर्स वगैरह अगर आपके फोन को ट्रैक करता है तो उसका भी अलर्ट आपको देखने को मिल जाएगा। एंड इसके बाद दोस्तों अगले फीचर के बारे में बात करेंगे जो कि हमको यहाँ पे बैटरी सेक्शन के अंदर देखने को मिल जाता है। सबसे पहला चीज की यहाँ पे जो बैटरी का यूजर इंटरफेस है वो भी हमको यहाँ पे चेंजेस किया गया है, जैसे कि battery saver, battery performance mode है, उसके बाद जो भी बैटरी बैलेंस मोड है वो चेंज करेंगे, यहाँ पे सेटिंग चेंज हो चुका है। बैटरी प्रोटेक्शन का भी एक नया फीचर ऐड हो चुका है। सो बैटरी प्रोटेक्शन में जाएंगे, सो बैटरी प्रोटेक्शन में जाने के बाद रेगुलर चार्जिंग है, उसके बाद जैसे ऑप्टिमाइज चार्जिंग है, ये भी नए फंक्शंस मतलब भी सेटिंग।
ऐड की गई है। इसके बाद दोस्तों अगले फीचर के बारे में बात करेंगे जो कि हमको यहाँ पे बीम नोटिफिकेशन का फीचर मिल जाता है। सो एडिशनल सेटिंग में जाएंगे, उसके बाद जाएंगे एक्सेसिबिलिटी में एंड एक्सेसिबिलिटी में जाने के बाद यहाँ पे जाएंगे हेयरिंग में एंड हेयरिंग में जाने के बाद बीम फॉर नोटिफिकेशंस का फीचर देखने को मिल जाता है। तो इसको इनेबल करेंगे एंड इनेबल करने के बाद जो भी नोटिफिकेशंस वगैरह आपको रिसीव होता है सो कैमरे के जो फ्लैश लाइट है वो भी यार ब्लिंक हो जाएगा एंड यहाँ पे जो स्क्रीन है स्क्रीन पर भी यहाँ पे लाइट ब्लिंक हो जाएगा। एंड यहाँ पे जो स्क्रीन के लाइट का कलर चेंज करना है तो यहाँ पे कलर भी चेंज कर सकते हैं, जैसे कि रेड रख सकते हैं, उसके बाद ग्रीन रख सकते हैं, पिंक रख सकते हैं या फिर ब्लू रख सकते हैं। सो जो भी कलर आपको पसंद आता है सो आप अपने हिसाब से उसको सेट कर सकते हैं। तो ये तो बीम नोटिफिकेशंस का भी काफी शानदार फीचर आपको ऐड हो चुका है। एंड इसके बाद दोस्तों अगले चेंजेस के बारे में बात करेंगे जो कि हमको यहाँ पे फ्लोटिंग विंडोज में स्मार्ट सजेशंस का भी फीचर देखने को मिल जाता है, जो कि Android 14 की वजह से काफी सारे डिवाइसेस में ऐड हो चुका है। वैसे ज्यादा कुछ खास इंपॉर्टेंट फीचर नहीं, लेकिन यार थोड़ा सा रिकमेंडेशन ऐड हो जाता है स्मार्ट सजेशन की वजह से। तो बस सेटिंग के अंदर आपको इतने ही main main highlighted change log feature देखने को मिल जाते हैं। इसके बाद दोस्तों बात करेंगे अगले कुछ यूआई चेंजेस के बारे में। तो सबसे पहले जाएंगे गैलरी में। सो गैलरी में आने के बाद यहाँ पे जो गैलरी का यूजर इंटरफेस है वो हमको यहाँ पे थोड़ा सा चेंजेस देखने को मिल जाते हैं। एंड दो कैटेगरी में डिफ्रेंशिएट किया गया है, जैसे कि एल्बम की कैटेगरी है, उसके बाद फोटोज की कैटेगरी है। ऊपर के साइड में क्लिक करेंगे तो यहाँ पे कैमरे के फोटोज है, ऑल फोटोज है, उसको सिलेक्ट कर सकते हैं। एंड इसके बाद दोस्तों गैलरी में एप्पल के आईओएस स्टाइल जैसा एक फीचर मिल जाता है, जैसे कि किसी भी फोटो के ऊपर लॉन्ग प्रेस करेंगे तो लॉन्ग प्रेस करने के बाद यहाँ पे जैसे इस टाइप का एनिमेशन तो देखने को मिल जाता है। लेकिन हाँ, अगर आपको वन क्लिक में बैकग्राउंड को रिमूव करना है या फिर सेव करना है या फिर अगर आपको फोटो को कैप्चर करना है, कॉपी करना है, वो भी आप काफी आसानी से कर सकते हैं। तो जैसे कि यहाँ पे रिमूव बैकग्राउंड के ऊपर क्लिक करेंगे तो वन क्लिक में यहाँ पे बैकग्राउंड को रिमूव कर सकते हैं, चेंज करना है सो चेंज भी कर सकते हैं। एंड इसके अलावा अगर आपको बैकग्राउंड को रिमूव करके फोटो को सेव करना है तो सेव भी कर सकते हैं, कॉपी करके कहीं पेस्ट करना है तो कॉपी करके कहीं पेस्ट भी कर सकते हैं। जैसे कि मैंने फोटो को कॉपी किया है एंड कॉपी करने के बाद अगर आपको उस फोटो का कहीं इस्तेमाल करना है एज अ पीएनजी, सो आप काफी क्विकली उसको कॉपी पेस्ट भी कर सकते हैं। तो काफी अमेजिंग चेंज लॉग फीचर्स हमको यहाँ पे गैलरी में देखने को मिला है। एंड इसके अलावा दोस्तों बात करेंगे कुछ और भी यहाँ पे सिस्टम की जो एप्लीकेशन है उसके यूआई में चेंजेस देखने को मिल जाते हैं, जैसे कि क्लॉक ऐप का यूआई चेंज हो चुका है, कैलेंडर ऐप का यूआई चेंज हो चुका है। एंड इसके अलावा दोस्तों बात करेंगे जो कैलकुलेटर है, सो कैलकुलेटर ऐप का भी यहाँ पे यूआई चेंज हो चुका है। एंड इसके अलावा यहाँ पे जो वेदर का एप्लीकेशन है, सो वेदर एप्लीकेशन में भी काफी सारा चेंजेस देखने को मिल चुका है। So friends Poco X5 Pro device में hyper OS Android 14 के बाद बस इतने ही main main highlighted change log features देखने को मिल जाते हैं। आपको कौन सा फीचर सबसे अच्छा लगा है नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर बता सकते हैं। सो फ्रेंड्स आई होप कि आपको ये वीडियो पसंद आ चुका होगा। तो दोस्तों वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपने दोस्तों के साथ एंड फिर मिलेंगे कुछ ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ। तब तक के लिए thank you, bye bye, take care.